इस अध्याय में हम निम्नलिखित टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे। ध्वनि का उत्पादन, ध्वनि का संचरण, ध्वनि तरंग, ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, ध्वनि तरंग के अभिलक्षण। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे ध्वनि के उत्पादन के बारे में। जब भी आपके स्कूल की छुट्टी होती है तो आपको क्लास में बैठे-बैठे कैसे पता चल जाता है कि छुट्टी हो चुकी है? सही सोचा आपने। आपको घंटी बजने की ध्वनि सुनकर पता चल जाता है कि स्कूल की छुट्टी हो गई है। उसी तरह जब किसी का टेलीफोन आता है तो ऐसी ध्वनि सुनाई देती है जिसकी मदद से हमें टेलीफोन का पता चल जाता है। हम प्रतिदिन अलग-अलग तरह की ध्वनियाँ सुनते हैं, जैसे संगीत, ग्लास में पानी भरते समय, जब आप तालियाँ बजाते हैं। अगर ठीक इस समय की बात करें तो आप अभी भी मेरी ध्वनि सुन रहे हैं। चलिए अब आप अपनी कॉपी में इसके अलावा कोई भी पाँच ध्वनियों का नाम लिखिए जो आपको अपने आसपास सुनाई देती है। वीडियो को रोकें और फटाफट ये काम करें। देखते हैं कि आपने क्या लिखा है। आप सभी ने अलग-अलग उत्तर लिखे होंगे। अब सवाल यह उठता है कि हम ध्वनि को परिभाषित कैसे कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। ध्वनि ऊर्जा का एक रूप है जो हमारे कानों में श्रवण का संवेदन उत्पन्न करता है। ध्वनि को अंग्रेजी में Sound कहते हैं। वीडियो को रोकें और इस परिभाषा को अपनी कॉपी में लिख लें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब एक क्रियाकलाप की सहायता से समझते हैं कि ध्वनि का उत्पादन कैसे होता है। हम एक स्वरित्र द्विभुज मतलब ट्यूनिंग फोर्क और एक रबड़ हैमर लेते हैं। अब हम ट्यूनिंग फोर्क को रबड़ हैमर पर मारते हैं। आप ट्यूनिंग फोर्क को अपने कान के पास लेकर जाइए, आपको धीमी सी एक ध्वनि सुनाई देगी। ऐसा ट्यूनिंग फोर्क में हो रहे कंपन के कारण होगा। अब दोबारा से ट्यूनिंग फोर्क को रबड़ हैमर पे मारिए और इसे एक टेनिस बॉल के पास लेकर जाइए। आप देखेंगे कि बॉल की गति होने लगेगी।
ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि कंपन ट्यूनिंग फोर्क से टेनिस बॉल में स्थानांतरित हो गया। इस क्रियाकलाप में हमने ट्यूनिंग फोर्क को रबड़ हैमर पर मारकर ध्वनि का उत्पादन किया। उसी तरह हम अलग-अलग तरीकों से ध्वनि का उत्पादन कर सकते हैं, जैसे घिसने से, स्क्रैचिंग से, प्लकिंग से। इन सभी उदाहरणों में आखिर ध्वनि का उत्पादन हुआ कैसे? हमने यहाँ पर वस्तु का कंपन कराया और ध्वनि उत्पन्न की। कंपन को हम तेज़ी से इधर-उधर गति भी बोलते हैं। हमारी ध्वनि भी हमारे वोकल कॉर्ड्स में हो रही कंपन के कारण उत्पन्न होती है। कंपन को हम और भी बहुत उदाहरण से देख सकते हैं, जैसे पक्षी जब अपने पंख को फड़फड़ाते हैं तो हमें ध्वनि सुनाई देती है। वीडियो को रोकें और इसे अब अपनी कॉपी में लिख लें। तो इस वीडियो में हमने ध्वनि के उत्पादन के बारे में पढ़ा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।